हेलो डियर्स, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं लीफी प्लांट्स के, जो इंडोर प्लांट्स हैं, शो प्लांट्स जिसे कहते हैं, जिसमें फल और फूल आने की उम्मीद नहीं होती है। उन प्लांट्स के बारे में आज हम बात करेंगे कि आने वाले गर्मी के सीजन में कैसे हम उन्हें जलने से बचाएं। साथ ही हम ये भी जानेंगे कि पिछले सीजन के वजह से जो पौधे डोरमेंसी में जा चुके हैं, अभी तक कवर अप नहीं कर पाए हैं, पौधे विंटर के वजह से भी काफ़ी ज़्यादा ख़राब हो जाते हैं, उनको हम कैसे ठीक करें। और आने वाले समय में पौधे तो जलेंगे नहीं, ख़राब हुए पौधे ठीक भी हो जाएंगे और डबल तेज़ी से ग्रोथ भी करेंगे। तो कैसे होगा सारा कुछ इस वीडियो में आपको बताया जाएगा। तो दोस्तों एक बार फिर से आपका अपने ही gardening channel gardening with moms में बहुत बहुत स्वागत है। अगर आप ये वीडियो यूट्यूब पे देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, इंस्टाग्राम या फेसबुक पर देख रहे हैं तो पेज को फॉलो जरूर करें। चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों सबसे पहले मैं अपने प्लांट्स की कंडीशन आपको दिखा देती हूँ कि किस कंडीशन में मेरे प्लांट्स हैं। अभी कुछ ही दिनों पहले सर्दी का सीज़न गुजरा है, लेकिन ज़रा भी इसमें आपको सर्दी का असर नज़र नहीं आएगा किसी भी प्लांट में, क्योंकि अगर हम अपने प्लांट्स की हर मौसम में उसी के अकॉर्डिंग केयर करते हैं तो वो भी हमें अपना बेस्ट देते हैं। अगर हम ज़रा सी केयर करें, जैसे बहुत ज़्यादा गर्मी आने पर अगर हम ये काम करेंगे तो उतना अच्छा रिज़ल्ट हमें नहीं मिलेगा। लेकिन गर्मी जब शुरुआत हो रही है तभी हमें अपना काम कर लेना है। तो मार्च में आने वाले सीज़न का पूरी तरीके से हमें तैयारी कर लेनी है, नहीं तो लेट हो जाएगा। तो सबसे पहला काम है मार्च में करने के लिए, जितने भी आपने पिछले मौसम में, पिछले महीने जितने भी आपने कटिंग्स लगाए हैं, अब वो कटिंग अगर अच्छे से चल गए हैं या फिर आप नर्सरी से कोई पौधा लेकर के आए हैं, अब वो पौधे रिपोर्ट के लायक हो गए हैं, तो आप उन्हें रिपोर्ट ज़रूर कर दें, क्योंकि आने वाले समय में अचानक से मिड मार्च के बाद गर्मी बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगी। उस समय अगर आप प्लांट को छेड़छाड़ करेंगे तो हो सकता है कि आपका प्लांट शॉक में चला जाए और फिर उस शॉक से उभर ना पाए। तो कम गर्मी है अभी मार्च में, तो अभी आप फर्स्ट वीक तक ये काम कर ले रिपोर्टिंग का। इससे क्या होगा कि पौधे आपके नए गमले में एडजस्ट हो जाएंगे, रूट्स मिट्टी में फैल जाएंगे, तो फिर उतना ज़्यादा असर गर्मी का नहीं हो पाएगा। दूसरा काम आपको करना है, फरवरी में और मार्च में ये काफ़ी सूटेबल मौसम होता है प्लांट्स के लिए, जिसमें प्लांट्स की कटिंग आप खूब सारे लगाएं, कटिंग्स भी लगाएं और अगर सीड ग्रो करना है तो वो भी आप ग्रो कर सकते हैं। यहाँ पर आप देखिए कई सारे फूलों के सीड्स मैंने ग्रो किए हुए हैं, अच्छे से वो ग्रो कर रहे हैं।
कई सारी कटिंग्स भी मैंने लगाई हुई है, कटिंग्स भी अच्छे से चल रहे हैं। तो ये मौसम है कटिंग्स लगाने का, कटिंग भी लगाइए। तीसरा काम आपको जो करना है वो है जितने आपके प्लांट्स हैं, परमानेंट प्लांट्स हैं, पहले के जो प्लांट्स हैं उनमें बहुत ज़्यादा वीड्स वगैरह अगर निकल गए हैं तो उनको आप हटा लें, क्योंकि विंटर के सीज़न में लीफी प्लांट अपना ग्रोथ रोक देते हैं, रेस्ट में चले जाते हैं, कई पौधे ख़राब भी हो जाते हैं, डोरमेंसी में चले जाते हैं। लेकिन आने वाले समय में गर्मी के सीज़न में जो शो प्लांट्स होते हैं वो काफ़ी अच्छे से ग्रो करते हैं। तो उनको ग्रो करने के लिए आप तैयार करें ताकि वो डबल और ट्रिपल तेज़ी से अपनी ग्रोथ बनाए रखें। तो सबसे पहले आपको वीड्स वगैरह रिमूव कर देना है, मिट्टी की गुड़ाई कर लेनी है अच्छे तरीके से। उसके बाद इसमें हमें देना है कुछ खाद, क्योंकि पौधे अभी तक रेस्ट पीरियड में थे, लेकिन आने वाले समय में ये ग्रोथ करेंगे, जिनके लिए इन्हें थोड़ी एनर्जी चाहिए। तो एनर्जी हम इन्हें देंगे फर्टिलाइज़र के रूप में। कौन सा फर्टिलाइज़र डालना है, कितनी मात्रा में डालनी है, किस किस प्लांट्स में डालने हैं, सारा कुछ मैं आपको बताऊंगी। और सारी चीज़ें ऑर्गेनिक होगी, जैविक होगी। मैं हमेशा अपने प्लांट्स का देखभाल जैविक तरीके से करती हूँ, इसमें किसी भी केमिकल या रसायन का उपयोग नहीं होता है। तो सबसे पहले हमने मिट्टी के वीड्स और गुड़ाई कर ली है अच्छे तरीके से। इसके बाद आपको देना है इसमें कुछ minerals, micronutrients, fibre, vitamin, calcium, ये सारी चीज़ें हम अपने पौधे को खिलाएंगे। तो सबसे पहले इन सारी चीज़ों को फुलफ़िल करने के लिए हमने लिया है काउ मैन्योर, जो गोबर की खाद होती है। ये काफ़ी आसानी से ऑनलाइन ऑफलाइन आपको मिल जाती है, काफ़ी सस्ती भी है, ज़्यादा महंगी नहीं है। तो आप इसका यूज़ ज़रूर करें अपने पौधे के लिए। जैसे ये मेरा चौदह इंच का पॉट है तो मैंने इसमें लिया है एक से दो मुट्ठी काउ मैन्योर, एक चम्मच नीम की खली। नीम की खली पौधे को हर तरह के फंगस बैक्टीरिया से बचाता है, इसीलिए इसे ज़रूर डालें। तीसरी चीज़ हमें लेनी है एक सेल्स, जो अंडे के छिलके होते हैं, वो हमने लिया है एक मुट्ठी करस करके। आप इसे यूज़ नहीं करना चाहते तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। इसकी जगह पर आप क्या लेंगे ये मैं आपको आगे बताऊंगी। चौथी चीज़ आपको लेनी है चाय की पत्ती, जो टी लीव्स होते हैं चाय बनाने के लिए। आप फ्रेश लेना चाहते हैं तो आप फ्रेश भी ले सकते हैं, बस क्वांटिटी आधा चम्मच रखें। मैं यूज़ की हुई चाय की पत्ती ले रही हूँ तो यहाँ पर मैंने वन टेबल स्पून रखा है। अब सारी चीज़ों को मिला लें अच्छे तरीके से। ये सारी चीज़ें आपके प्लांट्स को हर तरीके से न्यूट्रिशंस प्रोवाइड करेगी। अगर आपके प्लांट पिछले सीजन के वजह से ज़्यादा सर्दी के कारण शॉक में चला गया है बिल्कुल पत्ते झड़ गए हैं, बेजान हो रहा है पौधा, तो भी आप ये सारी चीज़ें उस पर डालिए। आप कुछ ही समय में देखेंगे 10 से 15 दिन के अंदर ही कि उसमें आपको नए नए शूट दिखाई देने लगेंगे। ये जो चारों चीज़ें हमने डाली हैं ये कंप्लीट फूड होता है प्लांट्स के लिए। ये चारों चीज़ें अगर आपने डाल दी तो फिर और किसी भी चीज़ को डालने का ज़रूरत नहीं है। प्लांट्स अच्छे से ग्रोथ करेगा। प्लांट में अगर कोई बीमारी है, रूट में अगर कोई प्रॉब्लम है तो उसके लिए भी हमने नीम की खली डाली है, वो काफ़ी है उसके लिए रूट को प्रिपेयर करने के लिए। इससे रूट्स भी काफ़ी तेज़ी से डेवलप करते हैं, जिससे आपका प्लांट खूब अच्छे से बढ़ेगा। अगर रूट हेल्दी रहेगा, रूट काफ़ी तेज़ी से डेवलप करेगा तो आपका प्लांट भी उतनी ही तेज़ी से बढ़ेगा और ग्रोथ करेगा। पत्तियों की चमक बनी रहेगी। दूसरी चीज़, पत्ती के जो साइज होते हैं वो भी काफ़ी बड़े साइज के आएंगे। यहाँ पर आप देखिए क्रोटन के प्लांट में भी मैंने यही सब कुछ डाला है। और जितने भी आपके प्लांट्स हैं लीफी प्लांट, उनमें ये चारों चीज़ें आप ज़रूर डालिए। अब मैं आपको बता देती हूँ कि जो लोग अंडे के छिलके यूज़ नहीं करना चाहते हैं, वो छोटा सा चौक कप जो टुकड़ा होता है उसको आप पानी में घोल के डालिए या फिर किसी चीज़ से चूर कर लें और उसको आप आधा छोटा चम्मच डाल सकते हैं, लेकिन उसे आप महीने में एक बार ही डालेंगे, ज़्यादा बार बार उसे जल्दी जल्दी नहीं डालना है। कैल्शियम के लिए हम अंडे के छिलके डालते हैं और चौक में भी काफ़ी मात्रा में कैल्शियम होता है। इस तरीके से दोस्तों हमने सारी चीज़ें डाल दी हैं। अब वक्त है थोड़ा सा पानी इसमें डालने का, थोड़ा नहीं बल्कि अच्छे से डालिएगा ताकि अंदर रूट्स तक चला जाए। तो इस तरीके से आपको ये सारी चीज़ें देनी है। लेकिन अभी भी एक काम बाकी है जो है चौथा और सबसे इम्पोर्टेंट काम, पौधों का रिप्लेसमेंट। अभी तक आपने पौधे को कहीं भी रखा हो, लेकिन आने वाले धूप से और गर्म हवा से अगर आपको बचाना है तो इन सारे पौधे को आप खुले में नहीं रखेंगे। इन सब पौधों को आप सेमी शेड में रखिए, बिल्कुल भी खुले धूप में नहीं रखना है, नहीं तो ये पौधे झुलस जाएंगे। पत्तियां कॉर्नर से ब्राउन होना स्टार्ट हो जाएगी और धीरे-धीरे पत्ते झड़ने लगेंगे और आपका पूरा हरा भरा पौधा खराब हो जाएगा, खाली हो जाएगा। तो ये गलती या इसे बिल्कुल भी इग्नोर मत कीजिएगा कि आप अपने पौधे को खुले सनलाइट में छोड़ दें। आप इसे शेड ज़रूर प्रोवाइड करें और सेमी शेड में ज़रूर इसे रखें।
दोस्तों, अब चलिए मैं उनके नाम बता देती हूँ जिन्होंने मेरे पिछले वीडियो में सही जवाब दिया था, जिसमें सबसे पहला नाम है कविता डोंगरे जी, इंडियन सिटीजन, और आदित्य सिंह जी, कुसुम चौधरी जी और परमीला पांडे फ्रॉम कटक उड़ीसा। मैंने आपको काम और जो चीज़ें डालने के लिए बताई है वो आप हैंगिंग प्लांटर में भी डालिए। हैंगिंग प्लांटर को भी धूप से बचाइए और सेम रेमेडी आप इनके साथ भी कर सकते हैं, चाहे आपका प्लांट छोटा हो चाहे बड़ा हो, क्रोटन का हो, कोलियस का हो, सॉन्ग ऑफ इंडिया हो, ड्रेसिना हो, कोई भी प्लांट हो, लीफी प्लांट, ये चार बातों का ख्याल आप ज़रूर करें। तो दोस्तों, आज का मेरा सवाल है कि आपको मेरे इस वीडियो में सॉन्ग ऑफ इंडिया के टोटल कितने प्लांट्स नज़र आ रहे हैं। प्लांट्स के सिर्फ आपको नंबर लिखने हैं कमेंट बॉक्स में। जवाब के साथ अपने नाम और आप कहाँ से हैं ये ज़रूर मेंशन कीजिएगा। जवाब के अलावा प्लांट से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम है कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, मैं हर कमेंट का रिप्लाई करती हूँ। तो दोस्तों, आज का वीडियो यहीं तक। वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब, दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करें। मैं मिलूंगी आपसे परसों फिर किसी न्यू वीडियो के साथ। तब तक के लिए bye, take care, happy gardening.